आज भारत का छेतरफल मोटा माटी 33 लाख वर किलोमेटर है लेगिन क्या आपको पता है एक वक्त ऐसा था जब अपना ये प्यारा सा देश 52 लाख वर किलोमेटर इलाके में फैला था ठीक सुना अपने 52 लाख वर किलोमेटर यानि वर्तमान से 60 फिस्दी जादा इलाके पर एक ही समराज्य का सासन था तब काबूल से बंगाल और कस्मीर से लेकर करनाटक तक लोग एक ही जंडे तले सिर जुकाते थी ग्यात इतिहास में तब के दोर में इससे बड़ा समराज्य सिर्फ मकदुनिया समराज्य यानि सिकंदर का था अब मैंसे कुछ लोग समझी गए होंगे कि हम किनकी बात कर रहे हैं फिर भी हम बता देते हैं हम बात कर रहे हैं खैवर दर्रे से कन्या कुमारी तक फैले मौरे समराज्य की इस मौरे समराज्य की जो आज से तीस सौ साल पहले तब की दुनिया का सबसे बड़ा समराज्य था जिसके द्वारा दिया गया असोग चक्र आज हमारे तिरंगे की सान है नमस्कार मैं हूँ आपका होश्ट नभी कान तोजा और आप देख रहे हैं NDR TV इतिहास आज दुनिया की कुल GDP में सबसे बड़ा योगदान अमेरिका का है मोटे तोर पर ये माना जाता है कि वैस्विक GDP में इसकी हिस्सेदारी 24 फिजदी है दूसरे नमबर पर हमारा पड़ोसी देश चीन है जिसकी हिस्सेदारी 17 फिजदी माने जाती है लेकिन क्या आपको पता है कि जब मौरे सामराज अपने चर्मोत कर्ष पर था तब पूरी दुनिया की GDP में उसकी हिस्सेदारी कितनी थी आर्थिक इतिहासकारों का अनुमान है कि तब दुनिया की आर्थवे उस्था में भारत की GDP का हिस्सा 32 से 35 फिजदी था यानि आज के चीन से मौरे समराज दोगुना अमीर था मौरे समराज की को थोड़ा और करीब से समझने के लिए चलिए आपको समय में 300 साल पीछे लेके चलते हैं ये जगह है बिहार की राजदानी पटना ये तब पाटली पुत्र था आप पाएंगे तब इसकी लंबाई 16 किलोमेटर और चोड़ाई 3 किलोमेटर है नगर के चारो तरफ एक दिवार है जिसमें 64 द्वार और 570 दुर्ग बने हैं नगर के अधिकांस मकान लकड़ी के बने हैं नगर में चारो ओर लकड़ी की प्राचीर है जिसके भीतर तीर छोड़ने के अस्थान बने हैं सहर के बीच में राजा का महल है जिसके बैभो के सामने इरानी बात्सा का महल सुसका और इक बताना फीके लगते हैं समराद के दर्वार में अच्छ सजावट मिलती है और वहां मौझूद सोने चांदी के बरतनों से आँखों में चकाचौन्ध पैदा हो जाती है राजा राजपरसाद से सोने की पाल की या हाथ ही पर बाहर निकलता था नगर में अधिकांस घरों में ताले नहीं लगते थे धरसल प्राचीन पटना का ये विबरण हम आपको मसहूर युनानी राजदूत और समराज चंद्रकुप्त मौरे के दर्वार में बतोर सलाहकार मौजूद रहे मेगस्थनीज की किताब इंडिका के हवाले से बता पा रहे है ऐसा माना जाता है कि मेगस्थनीज की इंडिका में कुछ बाते थोड़ी भ्रामक भी हैं लेकिन हम आपको वही बाते बता रहे हैं जिसकी कुष्टी दूसरे सोर भी करते हैं मसलन असोक के सिलालेख, बौध, ग्रंत और दूसरे विदेशी यात्री फाहियान आदी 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 बारहाल बात को आगे बढ़ाते हैं किसी भी देश की अर्थवेवस्था की रिड की हड़ी सड़कों को माना जाता है मौर्य समराज के इतिहासकारों पर भरोसा करें तो समराज चंद्रगुप्त के सासनकाल में उत्तरा पथ का निर्मार किया था जो आज के बंगलादेश के सहर चटगाओं से सुरू होकर के अफगनिस्तान के काबुल तक जाता था बाद में इसी को आधार बनाकर सेरसा सूरी ने सराक ए आजम का निर्मार कराया जिसमें सुधार कर अंग्रेजों ने ग्रेंड टैक रोड बना दिया मौरे समराज में भारत का कारुबार रोम, फारस, सीरिया और मिस्र के साथ भी होता था मौरे सासकों ने गुजरात और महाराष्ट में बंदरगाह बना रखे थे जिन से समुद्री कालुबार होता था मौरे सासनकाल में सुने और जान्दी और तामबे के सिक के प्रचलन में थे मुख्य मुद्रा जो थी वो चान्दी थी जिसका नाम पन था उस समय नियुनतम वेतन साथ पन और अधिक्तम वेतन अर्तालिस हजार पन होता था विक्री कर के रूप में मुल्य का दस्वा भाग लिया जाता था इसके अलावा कर चोरी करने वालों के लिए मौत की सजा का प्रावधान था पूरे मौरे समराज में पाँच राजधानिया थी मुख्य राजधानिय तो पाटली पुत्र थी इसके अलावा उत्रापत राज की राजधानि तक्छुशिला दच्छणापत की सुवणगिरी अवंती की उज्जेनी और कलिंग की तोसली थी असुप के सुर्वाती अभिलेक साल 1908 में अफगनिस्तान के कंधार सहर के पास मिले थी हुआ यूं कि यहां के एक चहेल पहाडी के पास चर्वाहों को एक चट्टान मिली जिसके आसपास खुदाई कराई गई तो सिलालेक मिले जिसे फ्रांसिची और इतालवी पुरातत ववीदों को दिखाया गया रिजर्च के बाद उन्होंने जो बताया उसके मुताबिक ज़्यादातर अभिलेक प्राकिर्थ भासा और ब्राम्वी लिपी में लिखे गए थे अभिलेक के कुछ हिस्सों में युनानी और सिर्या की भासा इब्रानी भी थी ऐसा माना जाता है कि असोप ने ये सिलालेक अपनी युनानी प्रजाट ले लिखवाए थे ये सिलालेक काबुल के संग्राले में 1994 तक मौझूद था लेकिन उसके बाद हुई लूट पार्ट में ही गयव होगे और अब अग्यात है हलागी असोप के सिलालेक कंधार के अलावा खैवर पक्तोनकवा दिल्ली, वैसाली, चंपारन, सारनात, मदबगिस के साची, कनाटाक और अमरावती में लिपाएंगे इस दौर में तक्षिसिला, नालंदा, विक्रमसिला और कंधार सिक्षा के प्रमुख के अंदर थे इसके आधार पर ऐसा माना जाता है कि असोप का राज्य आधुनिक असम से इरान तक और दच्छिड में गोदावरी नदी के आसपास तक सैला था अब आप बताएं ऐसे विसाल और सू संगठित सामराज्य का पतन कैसे होगी क्या इसके पीछे की वज़ा आहिंसा के मार पर जलना था या फिर असोप के उत्राधिकारियों का कंजोर होना क्योंकि असोप ने तो करीक 30 सालों तक सासन किया और अपने सासन के पहले ही दसक में उन्होंने बहुत धर्म की दिख्छा भी ले ली थी खैर आगली कडियों में हम इस पर भी बात करेंगे तब तक आप हमें इस मसले पर अपने कमेंट्स भेज़ें और अपने विचार हमारे सामने रखें धन्यवाद